आलसी बूढ़ा शेर और राहगीर की कहानी। एक जंगल में एक बूढ़ा शेर रहता था। बुढ़ापे के कारण उसका शरीर जवाब देने लगा था। उसके दांत और पंजे कमजोर हो गए थे। उसके शरीर में पहले जैसी शक्ति और फुर्ती नहीं बची थी। ऐसी हालत में उसके लिए शिकार करना दुष्कर हो गया था। वह दिन भर भटकता, तब कहीं कोई छोटा जीव शिकार कर पाता। उसके दिन ऐसे ही बीत रहे थे। एक दिन वह शिकार की तलाश में भटक रहा था। पूरा दिन निकल जाने के बाद भी उसके हाथ कोई शिकार न लगा। चलते चलते वह एक नदी के पास पहुंचा और पानी पीकर सुस्ताने के लिए वहीं बैठ गया। वह वहां बैठा ही था कि उसकी दृष्टि एक चमकती चीज पर पड़ी। पास जाकर उसने देखा तो पाया कि वह एक सोने का कंगन था। सोने का कंगन देखते ही उसके दिमाग में शिकार को अपने जाल में फंसाने का एक उपाय सूझ गया। वह सोने का कंगन हर आने जाने वाले राहगीर को दिखाता और उसे यह कहकर अपने पास बुलाता, मुझे ये सोने का कंगन मिला है, मैं इसका क्या करूंगा? मेरे जीवन के कुछ ही दिन शेष हैं। सोचता हूं इसका दान कर कुछ पुण्य कमा लूं, ताकि कम से कम मरने के बाद मुझे स्वर्ग की प्राप्ति हो। मेरे पास आओ और ये कंगन ले लो। शेर जैसे खतरनाक जानवर का भला कौन विश्वास करता। कोई उसके पास नहीं आया और दूर से ही भाग खड़ा हुआ। बहुत देर हो गई और कोई सोने के कंगन के लालच में उसके पास नहीं आया। शेर को लगने लगा कि उसका उपाय काम नहीं करने वाला है। तभी नदी के दूसरी किनारे पर उसे एक राहगीर दिखाई पड़ा। शेर सोने का कंगन हिलाते हुए जोर से चिल्लाया, महानुभाव, मैं ये सोने का कंगन दान कर रहा हूं, क्या आप इसे लेकर पुण्य प्राप्ति में मेरी सहायता करेंगे? शेर की बात सुनकर राहगीर ठिठक गया। सोने के कंगन की चमक से उसका मन लालच से भर उठा, किंतु उसे शेर का भी डर था। वह बोला, तुम एक खतरनाक जीव हो, मैं तुम्हारा विश्वास कैसे करूं? तुम मुझे मारकर खा गए तो? इस पर शेर बोला, अपने युवा काल में मैंने बहुत शिकार किया है, लेकिन अब मैं वृद्ध हो चला हूं। मैंने शिकार करना छोड़ दिया है। मैं पूरी तरह शाकाहारी हो गया हूं। बस अब मैं पुण्य कमाना चाहता हूं। आओ मेरे पास आकर ये कंगन ले लो। राहगीर सोच में पड़ गया, लेकिन लालच उसकी बुद्धि भ्रष्ट कर चुका था। शेर तक पहुंचने के लिए उसने नदी में छलांग लगा दी। वह तैरते तैरते दूसरे किनारे पहुंचने ही वाला था कि उसने अपना पैर कीचड़ में धंसा पाया। वहां एक दलदल था। दलदल से बाहर निकलने वह जितना हाथ पैर मारता उतना ही उसमें धंसता चला जाता।
खुद को बचाने के लिए उसने शेर को आवाज लगाई। शेर तो इसी मौके की तलाश में था। उसने अपने पंजे में दबोचकर राहगीर को दलदल से बाहर खींच लिया और उसके सोचने समझने के पहले ही उसका सीना चीर दिया। इस तरह सोने के कंगन के लालच में राहगीर अपनी जान गंवा बैठा। इस कहानी से यह सीख मिलती है कि हमें लालच नहीं करना चाहिए, क्योंकि लालच एक बुरी बला है।